Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 7th of February 2021. तो गाइस आज है तारीख 7 फरवरी 2021 और है संडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोग को ये चैनल मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोग को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो एक और बहुत आसान तरीका है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्टली टेलीग्राम का लिंक गिवन है, वहां से आप लोग उस लिंक को क्लिक करो। जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे ये चैनल ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको नीचे ज्वाइन नाउ का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। देखो मैं बार बार इतना क्यों कह रहा हूँ ज्वाइन करने को, क्योंकि यहाँ पे आपको डेली द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, साथ ही साथ डेली आपको Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली डिजिटल नोट्स मिल जाता है। ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती हैं, तो जाकर इसको ज्वाइन कर कर इन सब चीज़ों को डाउनलोड कर सकते हो आप बिल्कुल फ्री में। ओके, नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर में एक मैप का क्वेश्चन लेते हैं और आज भी आपको जाकर मैप के अंदर देखना है बहरीन को, ठीक है। तो आज आप मैप में किसे देखोगे, बहरीन को, कहाँ पे इसकी एग्जैक्ट लोकेशन है, किस किस से ये अपना बाउंड्री शेयर करता है, इसके पास क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्या कैपिटल है इसकी, ये सारी चीज़ें नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप कर देना, जिससे मुझे मालूम चलेगा आपने जाकर इसको देखा है, ठीक है। तो एक बार जाकर ज़रूर देखा करो, क्योंकि ये आज के टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंडिया और बहरीन ने मिलकर रिन्यूएबल एनर्जी में काफ़ी ज़्यादा कोऑपरेशन की तरफ अपना स्टेप बढ़ाया है, इस वजह से यहाँ पे बहरीन न्यूज़ के अंदर है। ओके, नाउ यहाँ पर आज संडे है, जैसे आप लोगों को देखने को मिला और मालूम भी है सभी लोगों को संडे है, तो संडे में जो एडिटोरियल्स हैं वो आते नहीं है, ठीक है। संडे में आता है साइंस एंड टेक की न्यूज़ आती हैं और कुछ उसके बाद वाली न्यूज़ आती है, तो हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आज एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट को हम फिर से डिस्कस करेंगे, कौन सा वाला आर्टिकल, म्यांमार के बारे में, ठीक है। तो आज हम लास्ट में एक म्यांमार का आर्टिकल डिस्कस करेंगे, म्यांमार के अंदर क्या सिचुएशन आज के टाइम पे क्रिएट हो रही है, क्या इसका पीछे का रीज़न है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं और बहुत इंपॉर्टेंट इशू बन चुका है आज के टाइम पे। आप देखोगे सभी जगह पर बहुत सारे न्यूज़पेपर आउटलेट्स सभी जगह पर इस न्यूज़ को कवर करा जा रहा है। लास्ट में डिस्कस करेंगे उस न्यूज़ को, तो सबसे पहले हम लोग अपने बाकी सारी न्यूज़ को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला आर्टिकल आप लोग को यहाँ पर यह वाला देखना है वो मिलेगा। यहाँ पर बात करी जा रही है फार्मर ने भाई जो रोड्स वगैरह थी उसको ब्लॉक करा, टोल प्लाजास को ब्लॉक करा, लेकिन जितना भी प्रोटेस्ट चला है ये बिल्कुल शांति से करा गया है। मैंने आप लोगों को बताया था कल कि जो फार्मर्स हैं उनकी मांग यह है कि वो लोग यहाँ पर एक चक्का जाम करने वाले हैं, ठीक है। तीन घंटे का चक्का जाम होगा और तीन घंटे का ही चक्का जाम हो गया है कल के दिन। और यहाँ पे सैटरडे में ये सारी चीज़ें हुई तो, लेकिन बहुत पीसफुली यहाँ पर ये सब चीज़ देखने को मिली है। जैसा कि रिपब्लिक डे पे हुआ था वैसा यहाँ पर कुछ नहीं हुआ है। और क्वेश्चन ये उठता है कि भाई यहाँ पर ये जो प्रोटेस्ट है फार्मर्स ये क्यों कर रहे हैं, ठीक है। आप सभी लोगों को मालूम होगा जो केंद्र सरकार है वो तीन फार्म बिल्स को लेकर आई थी, ठीक है, तीन फार्म बिल्स को लेकर आई थी और जिन फार्म बिल्स की वजह से यहाँ पर ये इतना बवाल हुआ, लगभग दो ढाई तीन महीने हो चुके हैं लगातार फार्मर जो है प्रोटेस्ट कर रहे हैं दिल्ली बॉर्डर पर। फार्मर्स की मांग ये है कि जो सरकार बिल्स लेकर आई है उनको वापस से विड्रॉ कर ले, क्योंकि उससे फार्मर्स को कोई अपना फ़ायदा नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये थे कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें तो तीन घंटे का चक्का जाम लगा हुआ यहाँ पे लगाया गया था, आ, ये चीज़ आप लोग याद रखना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सैटरडे में ये सारी चीज़ हुई है, लेकिन यहाँ पर अब की बार थोड़ा सा बदलाव, थोड़ा सा ये बदलाव हुआ कि देखो रिपब्लिक डे पर इतना ज़्यादा सिक्योरिटी फोर्स नहीं था, ठीक है, इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी नहीं रखी गई थी क्योंकि हमें मालूम नहीं था ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी इस ट्रैक्टर रैली के अंदर। लेकिन अब की बार जो ये कल हुआ है, कल के दिन यहाँ पर हमने रिपब्लिक डे को ध्यान में रखते हुए काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी फोर्सेस को फैला रखा था ताकि भाई यहाँ पर ऐसी सिचुएशन क्रिएट ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये था आर्टिकल ना। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेगा, बात करी गई है नीति आयोग यहाँ पर क्या बोल रहा है कि भाई बहुत सारे जो ग्रीन वर्डिक्ट्स हैं उनके ऊपर यहाँ पे चीज़ें देखेगा। ग्रीन वर्डिक्ट्स यानी कि बहुत सारे आप देखोगे ये जो जैसे कि मोपा एयरपोर्ट हो गया, स्टरलाइट कॉपर, ये सब अपनी जो एयरपोर्ट्स और ये सारी चीज़ें जो यहाँ पे ये बंद कर दी गई हैं, ठीक है। किसी ना किसी इशू की वजह से यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था या फिर एनजीटी का ऑर्डर था कि भाई इन चीज़ों को बंद कर दो, तो ये बंद कर दी गई है। ना जो नीति आयोग है वो इन चीज़ों को देखेगा कि भाई हाँ यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं, तो जो भी जुडिशियल डिसीजन है या फिर ये सारी चीज़ें यहाँ पर ये नीति आयोग देखने वाला है। ना क्वेश्चन ये उठता है नीति आयोग क्या है, सभी लोगों से यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को मालूम होना चाहिए नीति आयोग के बारे में। चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ, तो आप लोग को टेलीग्राम पर इसके बारे में मिल जाएगा। तो आप लोग जैसा देख सकते हो यहाँ पर नीति आयोग के बारे में सबसे पहले हम लोग इसकी फुल फॉर्म देखते हैं, क्या फुल फॉर्म है ये। यहाँ पे आप देखोगे मिलेगा इसकी फुल फॉर्म है national institution for transforming India, ठीक है। ऐसा इंस्टीट्यूशन जो कि इंडिया को ट्रांसफॉर्म करे। एक बात करें तो गवर्नमेंट की एक अपेक्स बॉडी है ये, सबसे ऊपर गवर्नमेंट में गवर्नमेंट में अगर हम बात करें भारत सरकार के अंदर सबसे ऊपर ये बॉडी मानी जाती है, और जिसका एम ये था कि भाई जो भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, ये मतलब विकास है, इसके रिगार्डिंग जितने भी गोल्स हैं इन सबको फॉलो अप करा जाए, ठीक है, इन सारी सस्टेनेबल गोल सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ बढ़ा जाए। तो ये सारा हमारा नीति आयोग का पर्पस था जब हमने इसको एस्टेब्लिश किया था। और उससे पहले यहाँ पे देखो इसको एस्टेब्लिश कब करा गया था, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जहाँ से क्वेश्चन बनता है, नीति आयोग को बुलाया गया था 2015 में, ठीक है, एनडीए गवर्नमेंट के द्वारा। और नीति आयोग से पहले क्या चलता था, नीति आयोग से पहले प्लानिंग कमीशन चलता था, फिर उसको यहाँ पर हम लोगों ने रिप्लेस कर कर नीति आयोग के लेकर आए। नीति आयोग काउंसिल के अंदर यहाँ पे All the state chief ministers होते हैं, all the chief ministers of Delhi, Puducherry, lieutenant governor of the Andaman and Nicobar island, vice chairman nominated by the president, ये सारे जो मेंबर्स होते हैं इसके अंदर, ये चीज़ आप याद रखना। इन एडिशन यहाँ पे साथ ही साथ टेम्पररी मेंबर्स को भी सेलेक्ट करा जाता है काफ़ी सारे यूनिवर्सिटीज से, रिसर्च इंस्टीट्यूशन से। जो ये मेंबर्स होते हैं including chief executive officer, four ex official members और टू पार्ट टाइम मेंबर्स, ये सारे इस तरीके की यहाँ पे मेंबर्स हम लोग चूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये नीति आयोग के कुछ मेंबर्स हैं, कौन-कौन मेंबर्स होते हैं यहाँ पे, ये चीज़ भी आप लोग ध्यान रखना। क्या है नीति आयोग? एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ ध्यान देता है और अगर हम बात करें तो एक इंस्टीट्यूशन है जो कि इंडिया को ट्रांसफॉर्म करने के लिए यहाँ पे हेल्प करता है। तो जो नीति आयोग है ये भी हमने देखा, यही चीज़ यहाँ पर भी लिखी गई है। नाउ इसने बोला है कि भाई जितनी भी जुडिशियल डिसीजंस वगैरह हैं वो इन सब चीज़ों के ऊपर वापस से देखेगा, क्योंकि यहाँ पे हुआ क्या है, कुछ प्रोजेक्ट्स हैं, कुछ कंपनीज हैं जो कि यहाँ पे परेशानियां में आई हैं, क्योंकि यहाँ पे आप देख पाओगे एक है मोपा एयरपोर्ट जो कि गोवा के अंदर है, इसका भाई सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया 2019 के अंदर और इन्होंने बोला, इन्होंने सस्पेंड कर दिया एनवायरमेंटल क्लियरेंस, ठीक है। तो यहाँ पर इसका एनवायरमेंटल क्लियरेंस को सस्पेंड करा गया। फिर उसके बाद एक और कंपनी आई, कौन था, स्टरलाइट कॉपर, स्टरलाइट कॉपर जो तूतीकुड़ी के अंदर, तमिलनाडु के अंदर। फिर सुप्रीम कोर्ट का एक और डिसीजन आया था, इसको भी यहाँ पर हिंडर करा गया, ठीक है। तो इस तरीके से काफ़ी सारी लोगों के साथ प्रॉब्लम्स आई हैं, तो इन सबको वापस से देखने के लिए यहाँ पे नीति आयोग है। नीति आयोग ने बोला है, यहाँ पर प्लान किया है कि भाई ये लोग इंटरव्यू करेगा उन पीपल का जो भी लोग अफेक्ट हुए हैं इन प्रोजेक्ट्स के बंद होने से, ठीक है, इन सब चीज़ों के बंद होने से जो भी लोग अफेक्ट हुए हैं उनके उनका इंटरव्यू करा जाएगा और देखा जाएगा यहाँ पर क्या प्रॉब्लम वाकई में क्रिएट हुई है। ओके, नाउ उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, काफ़ी यहाँ पर बात करी गई है एफ एस एस आई के द्वारा, ठीक है। एफ एस एस आई क्या है आप लोगों को अभी मैं बताता हूँ। सबसे पहले इसने भाई जो ट्रांस फैट है ना उस पर रोक लगाई है, काफ़ी कम कर दिया ट्रांस फैट को, क्योंकि ट्रांस फैटी एसिड्स जो टी एफ ए है वो आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा खतरनाक बन चुका है, बहुत सारे डिजीजेज इससे प्रोड्यूस होते हैं। तो F S S I, food safety and standard authority of India, इन्होंने भाई जो रूल्स वगैरह थे उसमें चेंज करा गया और यहाँ पे जो टी एफ ए है, ठीक है, ट्रांस फैटी एसिड्स है, उसके अंदर क्या चेंज करा भाई, ट्रांस फैटी एसिड्स यहाँ पे आप देख पाओगे जो फूड प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि यहाँ पर हो गए जिनके अंदर आप कह सकते हो एडिबल ऑयल्स और ये फैट्स वगैरह का इस्तेमाल करा जाता है, ठीक है। तो इनमें अब क्या कर दिया गया है कि भाई आप दो परसेंट से ज़्यादा ट्रांस फैटी एसिड्स नहीं रख सकते और ये चीज़ें लागू होंगी 2022 से, ठीक है, क्योंकि ट्रांस फैटी एसिड जो है काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो जाता है। क्या होते हैं ये, मैं यहाँ पे आप पिक्चर के थ्रू समझ जाओगे। देखो initially sorry industrially produce trans fatty acids are found in baked and fried products. जो भी यहाँ पर आप कैसे कह सकते हो बेक करा हुआ है या फिर फ्राई करा हुआ जो भी यहाँ पे प्रोडक्ट है, जैसे कि यहाँ पे स्नैक्स हो गए, कुकिंग ऑयल्स हो गया, तो इन सब के अंदर ये ट्रांस फैटी एसिड पाया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे ट्रांस फैटी एसिड जो है एनिमल फैट से भी कम पड़ता है, मतलब कि सस्ता होता है, बटर से भी सस्ता होता है, और अगर हम बात करें बहुत ज़्यादा खतरनाक भी होता है शरीर के लिए। साथ ही साथ यहाँ पे जो टी एफ ए है ये बोला जाता है कि भाई जो हार्ट डिजीज़ है इससे काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस होती हैं, ठीक है। साथ ही साथ अगर हम बात करें, एक डेटा आया हुआ है कि दुनिया में अगर हम बात करें तो जो ट्रांस फैटी एसिड इंटेक है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है और साथ ही साथ हर साल पाँच लाख डेथ होती हैं इसको इसको ज़्यादा कंज्यूम करने से, ठीक है। यानी कि जो फैटी एसिड्स हैं ये आपके ज़्यादा जंक फूड के भी अंदर में होते हैं, जैसे कि बर्गर वगैरह हो गया, बर्गर पिज़्ज़ा, इसमें भी बहुत ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है। तो ज़्यादा कंज्यूम करने से यहाँ पर पाँच लाख लोगों की डेथ होती है हर साल, तो ये याद रखना। दूसरी चीज़ यहाँ पर इससे प्रॉब्लम क्या क्रिएट होती है, प्रॉब्लम ये होती है आपका जो एलडीएल लेवल है वो बढ़ जाता है। देखो आपके बॉडी में कोलेस्ट्रॉल होता है, एक गुड कोलेस्ट्रॉल होता है, एक बैड कोलेस्ट्रॉल होता है। तो जो बैड कोलेस्ट्रॉल होता है ना वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, एलडीएल बढ़ जाता है और सांस वगैरह फूलने लग जाती है और ऐसी सिचुएशन आ जाती है आपका चोक हो जाता है, तो यहाँ पर हार्ट डिजीज होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर यह था ट्रांस फैटी एसिड्स के बारे में, I hope आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। नाउ आगे बढ़ते हैं। Now next page number six पे आप वो वही सारे आर्टिकल्स देखोगे जो हमने अभी पेज नंबर वन के ऊपर कवर किए हैं, ठीक है। फार्मर प्रोटेस्ट के बारे में और वही सारी चीज़ें, नीति आयोग, ट्रांस फैटी एसिड्स, यहाँ पर ये हमने ऑलरेडी कवर किया है। नाउ यहाँ पे पेज नंबर सेवन के ऊपर कुछ पिक्चर्स दे रखी हैं, ये कल की पिक्चर्स हैं, आप लोग देख सकते हो कि कल यहाँ पर किस तरीके से चक्का जाम करा गया था, ठीक है। यहाँ पे आप बात करो तो विलेज ग्रुप्स ने कोऑर्डिनेट किया चक्का जाम के अंदर। यहाँ पे जो प्रोटेस्टिंग फार्मर्स हैं सिंघू बॉर्डर पर, उन्होंने सैटरडे में यहाँ पे आप कह सकते हो पूरी तरह से चक्का जाम करने चक्का जाम करा तीन घंटे तक। उसके बाद यहाँ पे ये बताया जा रहा है कुछ रेसिडेंट्स वगैरह हैं जो कि विलेज के आसपास थे, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा पार्टिसिपेट भी किया इस रोड ब्लॉक्स के अंदर में, ठीक है। उनका पार्टिसिपेशन भी काफ़ी हद तक हम लोगों ने देखा है ना। उसके बाद यहाँ पे ये एक नया आर्टिकल आ गया कि भाई जो फार्मर्स हैं उन्होंने हाईवेज वगैरह ब्लॉक करे थे पंजाब और हरियाणा के अंदर। आप लोग देख सकते हो, ये पिक्चर आप लोगों को दिख रहा होगा किस तरीके से जो नीचे यहाँ पर हाईवेज को ब्लॉक करा गया है। तो जो मेंबर्स हैं डिफरेंट डिफरेंट फार्मर्स आउटफिट्स में, यहाँ पे आप लोग देख पाओगे उन्होंने ब्लॉक करे हैं सेवरल नेशनल और स्टेट हाईवेज को, ठीक है। बहुत सारे नेशनल और स्टेट हाईवेज को ब्लॉक करा गया था। लगभग यहाँ पे टाइम था बारह बजे से तीन बजे तक। और यहाँ पे क्यों करा था, वही फार्मर प्रोटेस्टिंग के रिलेटेड, यानी कि प्रोटेस्ट था इनका, ये एक तरीके से प्रदर्शन कर रहे हैं कि जो फार्म बिल्स हैं उनको वापस से हटा दिया जाए, रिपील कर दिया जाए। ओके ना उसके बाद यहाँ पे आता है एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल। यहाँ पे बात करी जा रही है जो हैकर्स हैं उन्होंने फ़ोन डेटा लीक कर लिया है किसका, आर्मी पर्सनल का, यानी जो जम्मू कश्मीर में हमारे आर्मी लोग हैं, आर्मी वाले लोग हैं, उनका फ़ोन डेटा लीक कर लिया गया है हैकर्स के द्वारा, तो ये बताया गया। नाउ यहाँ पे जो भारतीय एयरटेल है, ये बोला जा रहा था भारतीय एयरटेल के थ्रू यहाँ पे सब करा गया है, लेकिन इसने जो भारतीय एयरटेल नेटवर्क है इसने पूरी तरह से मना कर दिया, नहीं भाई ऐसा हमारी तरफ से कुछ नहीं हुआ है, कोई हमारी तरफ से ढील नहीं छूटी गई थी, हमारी तरफ से बिल्कुल सिक्योर है। तो हैकर ग्रुप ने यहाँ पे डेटा को लीक करा आर्मी पर्सनल का, क्या इस्तेमाल करके, भारतीय एयरटेल नेटवर्क इस्तेमाल करके। कहाँ पर, जम्मू कश्मीर में ये सारी चीज़ें करी गई हैं। लेकिन यहाँ पे जो एयरटेल कंपनी है वो यहाँ पे पूरी तरह से डिनाई कर रही है कि भाई नहीं, ऐसा हमारी तरफ से कोई यहाँ पर झोल नहीं है, हमने यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं किया है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें जो हैकर का ग्रुप है वो कौन सा ग्रुप है, रेड रैबिट टीम, इसका नाम है रेड रैबिट टीम। इसने हैक किया है कुछ इंडियन वेबसाइट्स को, कुछ डेटा वगैरह पोस्ट किया है उन वेब पेजेस के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर ये सिचुएशन क्रिएट हो रही है हैकर्स के द्वारा।
ना उसके बाद यहाँ पे कंपनी ये बोलती है, भारती एयरटेल कंपनी की भाई हम लोग कंफर्म कर सकते हैं कि हमारी तरफ से यहाँ पर कोई हैक नहीं हुआ है, कोई यहाँ पे एयरटेल का सिस्टम बेकार नहीं है, एयरटेल का सिस्टम यहाँ पे कोई कमज़ोर नहीं है, ऐसा पूरा का पूरा यहाँ पे कंपनी ने बोला है, ठीक है, कि हम लोग साबित भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे आने वाले टाइम पे क्या सिचुएशन होगी, क्योंकि हो सकता है ये आर्टिकल जो छोटा सा है आने वाले टाइम पे बहुत ज़्यादा बड़ा आर्टिकल बन जाए, ठीक है, बहुत ज़्यादा बड़ा इशू बन जाए। ओके, ना उसके बाद पेज नंबर एट के ऊपर आएंगे। पेज नंबर एट पे यहाँ पे आप देख पाओगे बताया जा रहा है इंडिया आज के टाइम पर एक फार्मेसी बन चुका है पूरे वर्ल्ड के अंदर। तो हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं जयशंकर प्रसाद जी, तो इनके द्वारा क्या बोला गया यहाँ पे आप लोगों को इस चीज़ के ऊपर ध्यान देना है। तो बोला गया while according to priority to the infrastructure manufacturing, जैसे कि हम लोग अभी काम कर रहे हैं अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने पे, ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग करने में, हेल्थ सेक्टर में हम काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट वगैरह बढ़ा रहे हैं। तो आपको देखने को मिलेगा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, मैन्युफैक्चरिंग है और जो हेल्थ सेक्टर है, इसमें हम लोगों ने अपना इन्वेस्टमेंट को बढ़ा दिया है। इन the agriculture sector में भी हमने इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया, तो ये हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत था इसको करने के लिए, ठीक है। और आज के टाइम पे देखें तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल भी होने वाला है आने वाले टाइम पे कि हम लोग इन्वेस्टमेंट कर कर आने वाले टाइम में इन चीज़ों से फ़ायदा उठा सकते हैं। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि यहाँ पर हमारे जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा जो कंट्री है उन्होंने कन्वर्ट कर दिया है कोविड नाइन्टीन क्राइसिस को एक अपॉर्चुनिटी के अंदर। जो भी यहाँ पे कोविड नाइन्टीन का बवाल चला है उसको यहाँ पे पूरी तरह से अपॉर्चुनिटी के अंदर बदला गया हमारे इंडिया के द्वारा, ठीक है। काफ़ी हद तक हम लोगों ने इन्वेस्टमेंट बढ़ा के एक सारे काम किए हैं, इनके द्वारा बताया गया ना। उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ और ऐड कर लेते हैं, यहाँ पर क्या है वैक्सीन के बारे में, ठीक है। इंडिया के अंदर अभी दो टॉप मोस्ट वैक्सीन है, वो कौन कौन सी है, एक है कोवैक्सीन और एक है कोविशील्ड। याद रखना दोनों इंडिया के अंदर यहाँ पे वैक्सीन दी जा रही है। ना हम लोग अब जल्दी से इसका सेकंड डोज भी स्टार्ट करने वाले हैं। काफ़ी हद तक हम लोग लोगों को वैक्सीन दे चुके हैं। देखो अगला ही आर्टिकल आ चुका है ये। अगला आर्टिकल क्या बोलता है, जो सेकेंड डोज है वैक्सीन की वो स्टार्ट करने वाले हैं हम लोग तेरह फरवरी से, ठीक है। और फर्स्ट डोज जो वैक्सीन की स्टार्ट करी थी हम लोगों ने सोलह जनवरी से, काफ़ी पढ़ा था हमने इसके बारे में, ठीक है, कि रोज़ आ रहा था आर्टिकल, तीन चार दिन तक लगातार हमने पढ़ा था कि हाँ भाई वैक्सीनेशन स्टार्ट हो चुका है, लोगों को वैक्सीन दी जा रही है। नाउ यहाँ पे बताया ये जा रहा है कि भाई अभी भी जो 5.6 मिलियन हेल्थ केयर हो गए, फ्रंट लाइन वर्कर हो गए, इनको अभी वैक्सीन दी हम लोगों ने। कितने लोगों को अभी तक वैक्सीन मिल चुकी है? 5.6 मिलियन हेल्थ केयर वर्कर्स हो गए, फ्रंट लाइन वर्कर्स हो गए, इन लोगों को। लेकिन याद रखना इनको अभी सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट डोज मिला है। अब यहाँ पे तैयारी करी जा रही है सेकंड डोज की, क्योंकि बोला यह जा रहा था वैक्सीन के दो डोज लगेंगे तभी यहाँ पर चीज़ें सही हो पाएंगी। तो यहाँ पे बताया जा रहा है इंडिया जो है स्टार्ट करने वाला है अपना सेकेंड डोज कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का, ठीक है। इंडिया के पास दो वैक्सीन है, मैंने अभी आप लोगों को बताया था थोड़ी देर पहले, कोविशील्ड है एक, दूसरा है कोवैक्सीन।
तो 13 फरवरी से यहाँ पर ये स्टार्ट होगा सेकेंड डोज, और पहला डोज स्टार्ट हुआ था 16 जनवरी से, ये भी चीज़ याद रखना। नाउ एक चीज़ और याद रखना, आज के टाइम पे इंडिया के अंदर एक और वैक्सीन ऐड हो रहा है, वो है कोवावैक्स, ठीक है। कोवावैक्स यहाँ पर ये अमेरिकन ही है, लेकिन यहाँ पर क्या है कि अमेरिका वालों ने कॉन्ट्रैक्ट दे रखा है हमारे सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को, जो कि पुणे के अंदर है। इसे कॉन्ट्रैक्ट दे रखा है कि आप जो है इस वैक्सीन को बनाओ, क्योंकि जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है जो कि इंडिया के अंदर आता है, इंडिया में पुणे में है, वो दुनिया के अंदर सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है वैक्सीन्स का, सबसे ज़्यादा वैक्सीन्स को प्रोड्यूस करता है। तो कॉन्ट्रैक्ट मिलते रहते हैं उसे, और अमेरिका में हालांकि इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो इतने वैक्सीन्स को प्रोड्यूस कर सकें, उस वजह से सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के पास यहाँ पर ये कॉन्ट्रैक्ट आया है ना, उसको वहाँ पे ये डेवलप करा जाएगा। ओके, यानी कि जून तक हमारे पास एक और ये जो कोवैक्सीन है, कोविशील्ड है, इसमें एक और वैक्सीन ऐड हो जाएगी कोवावैक्स। ओके, ना उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं। बात करी जा रही है एक हेलीकॉप्टर के बारे में, ठीक है। इसके बारे में मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, काफ़ी पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था, मुझे याद है मैंने पूरे इस हेलीकॉप्टर के बारे में स्पेसिफिकेशंस के बारे में डिस्कस किया था, ठीक है। नाउ यहाँ पे एक हेलीकॉप्टर है के ए टू टू सिक्सटी, ठीक है, सिक्स टी नहीं है, सिक्स टी फी है, ठीक है, आगे इसके टी लगा हुआ है। तो यहाँ पर इसका हेलीकॉप्टर का नाम है। बोला ये जा रहा है कि भाई जो ये हेलीकॉप्टर है ये 33% तक इंडिजीनियस है, यानी कि इसमें 33%, 33% तक हमने इसको खुद डेवलप किया है, खुद मैन्युफैक्चर किया है। और ये सब बोला किसके द्वारा गया है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा। और आप लोगों को मालूम होगा एच ए एल जो है ये हेलीकॉप्टर्स और ये सारे डिफेंस इक्विपमेंट्स ही बनाता है, है ना। नाउ यहाँ पे अगर हम बात करें इस हेलीकॉप्टर के बारे में, पहले तो आप पिक्चर देख रहे हो इस हेलीकॉप्टर का, टू टू सिक्सटी इसका नाम है। ये एक टोटल इंडिजीनियस कंटेंट है। इसके बारे में अगर हम बात करें तो इसमें काफ़ी हद तक सामान हमने खुद ही यूज़ किया है, खुद हमारा खुद का सामान है। ऐसा किसने बोला है? ऐसा बोला है एच ए एल के चेयरमैन, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के चेयरमैन, वो कौन है? आर माधवन, इनका नाम भी याद रखना। ओके, नाउ अगर हम बताएं ये हमें ज़रूरत क्यों है, क्योंकि यह हम अभी अपनी आर्मी को दे रहे हैं, ठीक है, हम अपनी आर्मी को ये वाले हेलीकॉप्टर्स दे रहे हैं। क्यों ज़रूरत है? क्योंकि हमारे पास कुछ पुराने हेलीकॉप्टर्स हैं और काफ़ी टाइम हो गया हमें यूज़ करते करते, और काफ़ी फेमस भी हैं, आप लोग को मालूम होगा। हमारे पास हेलीकॉप्टर है चीता और चेतक, ठीक है, चीता हेलीकॉप्टर है और चेता चेतक हेलीकॉप्टर है। नाउ ये काफ़ी पुराने बूढ़े हो चुके हैं। अब यहाँ पे क्या करना है हम लोगों को, इस टू टू सिक्सटी की तरफ हम लोग शिफ्ट हो रहे हैं और यहाँ पर ये स्टार्ट होने वाले हैं टू टू सिक्सटी, और जल्दी से, क्योंकि हमारे जो पुराने हेलीकॉप्टर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा ओल्ड हो चुके हैं। नाउ यहाँ पे हम लोग इन ये जो चेतक और चीता है इनका यूज़ हम ख़त्म करने वाले हैं और लगभग हम लोग 2023 तक ख़त्म करना स्टार्ट कर देंगे इनका यूज़, और हम लोग नए हेलीकॉप्टर्स की तरफ बढ़ेंगे, क्योंकि ज़रूरत भी है कि हम लोग अपने जो भी यहाँ पे हमारा डिफेंस इक्विपमेंट्स है उनके अंदर अपग्रेडेशन करता रहें, ठीक है। उसका पेज नंबर 9 के ऊपर आएंगे, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन, यानी देखेंगे दुनियादारी के अंदर क्या चल रहा है। सबसे पहला आर्टिकल आप लोग यहाँ पर देख पाओगे म्यांमार के अंदर। जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है मैं यहाँ पे वो कवर कर रहा हूँ, जो इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है उसको हम लोग छोड़ रहे हैं, ठीक है।
यहाँ पे बात करी जा रही है म्यांमार की, तो म्यांमार में आज के टाइम पे इंटरनेट को अभी शटडाउन कर दिया गया है और काफ़ी सारा आपको बवाल देखने को मिलेगा म्यांमार के अंदर। देख पाओगे आप किस कगार में प्रोटेस्ट चल रहा है, कैसा प्रदर्शन चल रहा है, क्यों ऐसा क्यों, तो बने रहो वीडियो में। आगे मैं थोड़ी देर में ही बस हम लोग खत्म कर रहे हैं इसको, मैं लास्ट में ये पूरा का पूरा केस समझाने वाला हूँ म्यांमार का, ठीक है, कि म्यांमार के अंदर ऐसा क्यों हुआ है और यहाँ पे क्यों इतना प्रोटेस्ट चल रहा है, क्यों इंटरनेट को शटडाउन किया गया है, क्यों यहाँ पर मिलिट्री कूप आया है, ठीक है, तख्ता पलट क्यों आया है, मिलिट्री रूल क्यों यहाँ क्यों आया है, क्यों यहाँ पे मिलिट्री ऐसा कर रही है, पहले ऐसा हुआ है या नहीं हुआ है, सब कुछ क्लियर करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बन गया है ये। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देखने को मिलेगा चाइना ने अप्रूव कर दिया है अपना सेकेंड डोमेस्टिक वैक्सीन, यानी कि अभी तक चाइना में पहला डोमेस्टिक वैक्सीन था, अब उसका खुद का सेकेंड डोमेस्टिक वैक्सीन उन्होंने अप्रूव किया है। यहाँ पे आप लोग देख पाओगे जो चाइना की ड्रग अथॉरिटीज़ हैं, इन्होंने यहाँ पर एक कंडीशनल अप्रूवल दिया सेकेंड कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए, जिसका नाम है सिनोवैक कोरोना वैक जैब, ठीक है। तो यहाँ पर ये वैक्सीन है जो कि नई वैक्सीन आने वाली है। और अगर हम बात करें इसका अप्रूवल ऐसे नहीं दे रहे हैं, अप्रूवल के लिए काफ़ी सारा इन्होंने टेस्टिंग वगैरह कर रही कर रखी है, मल्टीपल डोमेस्टिक ट्रायल हो चुके हैं इसके, और काफ़ी सारे ट्रायल करे गए अलग अलग कंट्रीज़ के अंदर, जैसे कि ब्राज़ील हो गया, टर्की हो गया। देन सब कुछ कंफर्म करने के बाद ही इस वैक्सीन को यहाँ पे डिक्लेयर करा जा रहा है as a second domestic vaccine of China. Okay, now page number ten, that is business section. Business section में आपके लिए आज का जो इकोनॉमी से रिलेटेड आर्टिकल है आप देख पाओगे, कोई सा भी आपका कोई सा भी मतलब का नहीं है, ठीक है, कोई सा भी इतना इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है, बट लास्ट में जो है एक छोटा सा आर्टिकल दे रखा है, हालांकि यहाँ पर भी इसके बारे में भी यहाँ पर आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो एक ही आर्टिकल है जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। बताया ये जा रहा है इंडिया का जो इंटरनेट स्टार्टअप है ऑन कस्प ऑफ लिस्टिंग, यानी कि जो इंडिया में अगर हम बात करें इंटरनेट के थ्रू यहाँ पे जितने भी चीज़ें चल रही हैं वो आज के टाइम पर टॉप हैं, टॉप पर हैं बिल्कुल, ठीक है, इंडिया के अंदर बिल्कुल टॉप के ऊपर हैं ये सारी चीज़ें। अगर हम बात करें इसमें आगे देख पाओगे आप लोग जो इंडिया के स्टार्टअप्स हैं अगर दैट जो कि बिजनेस को ऑपरेट करते हैं, जैसे कि फूड डिलीवरी से हो गया, फूड डिलीवरी से लगभग ई कॉमर्स तक, तो इंडिया के अंदर आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा ही काम चल रहा है, ठीक है, ऑनलाइन काम बहुत ज़्यादा आप लोग देख पाओगे और इसी वजह से जो इंटरनेट है आज के टाइम पर बिल्कुल आप कह सकते हो टॉप पर पहुंच चुका है, ठीक है। तो जो इंटरनेट इकोनॉमी है ये इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा वैल्यूज़ क्रिएट कर रही है और बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट कर रही है। लगभग अगर हम बात करें पिछले दो साल के अंदर ये जो इन्वेस्टमेंट है ये बढ़ चुका है लगभग सिक्सटी बिलियन डॉलर का, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सिक्सटी बिलियन डॉलर तक का ये इन्वेस्टमेंट बढ़ चुका है इसके अंदर। और एक रिपोर्ट तो ये ब-, ये भी बता रही है कि आने वाले टाइम में दो हज़ार पच्चीस तक जो इस, इसके अंदर ऑनलाइन काम के अंदर जो इन्वेस्टमेंट देखने को मिलेगा हम लोग को, ये वैल्यू बढ़ जाएगी एक सौ अस्सी बिलियन डॉलर तक की वैल्यू हम लोग को ये बढ़ती हुई नज़र आ सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे इंडिया में जो इंटरनेट स्टार्टअप्स हैं वो काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो कर रहे हैं। नाउ आते हैं पेज नंबर इलेवन के ऊपर, that is science and technology. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पेज होता है। यहाँ पे हैं एक दो आर्टिकल जो हम डिस्कस करने लायक हैं। यहाँ पे पहला आर्टिकल हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे, वही Covid nineteen, Covid nineteen, Covid nineteen काफ़ी बार पढ़ चुके हैं, रट रट के बेकार हो गया यहाँ पे आर्टिकल, सारा पुराना हो चुका है ये, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर आप लोग ये वाला आर्टिकल देख पाओगे, ये वाला आर्टिकल है आपके काम का, और उसके बाद नीचे का एक दो आर्टिकल काम का है, हाँ नीचे का ये वाला आर्टिकल, यानी दो आर्टिकल है पढ़ने लायक यहाँ पर, उनको हम लोग देखेंगे क्या यहाँ पर एग्जैक्टली बताया गया है। ओके नाउ उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख पाओगे सबसे पहला आर्टिकल बोला ये जा रहा है वाटर स्कैरसिटी जो है हिमालयन कैचमेंट के अंदर देखने को मिल रही है आज के टाइम पर, और अगर गर्मी चलेगी ना तो भी वाटर स्कैरसिटी देखने को मिलेगी, यानी कि पानी की कमी है हिमालयन रीजन में। अब कहोगे हिमालयन रीजन में पानी की कमी गर्मी के टाइम पर, ऐसा क्यों? गर्मी के टाइम पे तो बर्फ़ पिघलेगी, पानी पानी हो जाएगा वहाँ पर सब, ठीक है। तो यहाँ पे इसके पीछे काफ़ी सारी स्टडीज़ करी गई हैं, काफ़ी सारे लोगों ने स्टडीज़ के थ्रू बताया गया है, बताया गया है। पहले तो हम लोग बात करते हैं, छोटे-छोटे पॉइंट्स कवर करते हैं। बोला यह जा रहा है जो आप देख पाओगे ठंडे ठंडे वाइट स्नो पैक्स दिख रहे हैं, ग्लेशियर्स दिख रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे कितने सुंदर लग रहे हैं। तो ये काफ़ी सारा पानी क्रिएट करते हैं और इससे बिलियंस ऑफ लोगों की ज़िंदगी चलती है। यहाँ पे बिलियंस ऑफ लोग, अ, इस पानी का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ जाता है ना, वैसे वैसे पानी ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है, ठीक है, बर्फ़ पिघलती है, ऑब्वियस सी बात है ना। अगर हम बात करें, ये, अ, काफ़ी ज़्यादा आज के टाइम पे जो है हिमालयन, अ, हाइड्रोलॉजी को काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट कर चुका है टेम्परेचर। क्यों? देखो मैं आपको पहले ही यहाँ पर अभी बता रहा हूँ कि जैसे India, Nepal, Pakistan and China हो गया, ये काफ़ी ज़्यादा डिपेंड होते हैं इस हिमालयन रिवर्स के ऊपर कि भाई ये लोग डेली नीड्स के लिए यहाँ पर इस पानी का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, जो भी हिमालय के थ्रू रिवर निकलती है, उसका एनर्जी प्रोडक्शन के लिए इस पानी का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आज के टाइम पे अगर हम देखें तो जो देखो यहाँ पे एग्जैक्टली ये बोला जा रहा है, लगातार गर्मी बढ़ती जा रही है, लगातार हर साल जो है लगातार गर्म होता जा रहा है, ठीक है। अगर हम लोग, अ, पहले as compare to the previous years देखें तो आज के टाइम पर जो साल है वो काफ़ी ज़्यादा गर्म होते जा रहे हैं, गर्मी हर साल बढ़ती जा रही है। तो इसके बारे में यहाँ पे देखने को मिलेगा कि हाँ भाई वाटर भी बढ़ना चाहिए वहाँ पर, लेकिन गर्मी में भी वाटर कम हो रहा है, ऐसा क्यों? इसके पीछे का रीज़न यहाँ पे एक मॉडल के थ्रू ये इसका पूरा का पूरा स्टडी करी गई और मॉडल के थ्रू यहाँ पे ये बताया गया, ये आप देख पाओगे कि जो ग्लेशियर है स्टार्टिंग में तो वो मेल्ट होगा, यानी कि चलो गर्मी आ गई स्टार्टिंग में तो, अब यहाँ पे गर्मी आ रही है स्टार्टिंग में तो मेल्ट होगा 15 से 70% तक, ठीक है, स्टार्टिंग में तो काफ़ी मेल्ट हो जाएगा और इससे काफ़ी पानी हो जाएगा। लेकिन जब ये मेल्ट हो जाएगा तो जो स्नो है, इसकी बर्फ़ है, वो इसका साइज़ भी कम हो जाएगा क्योंकि गर्मी बहुत पड़ रही है पिछले कुछ सालों से, ठीक है। तो इसका जो साइज़ है, बर्फ़ का साइज़ है, वो और छोटा हो जाएगा, श्रिंक हो जाएगा। इससे क्या होगा, अब यहाँ पे इतना मेल्ट हुआ, बाद में और टाइम आएगा तो आ-, आने वाले टाइम में और मेल्ट होना है, फिर बाद में ये कम मेल्ट होगा, तो इससे पानी जो है और कम निकलेगा। तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि भाई ये जो ग्लेशियर्स हैं, ये जितनी गर्मी बढ़ती जाएगी उसमें भी पानी की कमी यहाँ पे आने वाले टाइम पे हम लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। होता क्या है यहाँ पे कि बाद में क्या होगा, ग्लेशियर जो ग्लेशियर का वॉल्यूम है, जो बर्फ़ है, ये पतले पतले हो जाएंगे, श्रिंक हो जाएंगे, छोटा हो जाएगा, तो इससे इतना पानी नहीं निकल पाएगा। तो यही बताया जा रहा है स्नो आज के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा लोअर डेंसिटी पे यहाँ पे आप कह सकते हो ये काफ़ी ज़्यादा ईजिली मेल्ट हो सकता है अगर जैसे जैसे क्लाइमेट, अ, जो है गर्म होगा, जैसे जैसे टेम्परेचर गर्म होगा। लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें तो glacier melt will increase initially, starting में तो भाई जो बड़ी तेज़ी से यहाँ पे मेल्ट होगा, लेकिन उसके बाद में इसका साइज छोटा हो जाएगा, ठीक है। बर्फ़ देख रहे हो आप, बर्फ़ एक रखोगे, आप कह सकते हो एक प्लेट में एक बर्फ़ रखोगे, उसको देखो स्टार्टिंग में तो बड़ी तेज़ी से यहाँ पे मेल्ट होता चला जाएगा, जब छोटा सा बचेगा भाई उसमें से कितना पानी निकलेगा। चलो पहले तो बर्फ़ काफ़ी ज़्यादा है तो पानी ज़्यादा मिल जाएगा, लेकिन जब बाद में कम बचेगा तो उसमें से कितना पानी मिलेगा। तो आने वाले टाइम पे क्या होगा कि यहाँ पर और ज़्यादा सिचुएशन क्रिएट हो सकती है। तो इसको देखते हुए यहाँ पर बोला यह जा रहा है कि भाई टीम को एक प्रॉपर वाटर मैनेजमेंट करना पड़ेगा, वहाँ पे अर्जेंटली सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट हो रही है। जैसे सबसे बड़ी चीज़ तो यह है कि भाई आप वार्मिंग, यहाँ पे वार्म ज़्यादा हो रहा है, टेम्परेचर ज़्यादा वार्म हो रहा है, इसके पीछे का सबसे बड़ा रीज़न यही है कि भाई हम लोग एनवायरनमेंट की तरफ ध्यान अच्छे से नहीं दे पा रहे हैं, है ना। तो वो चीज़ हम लोगों को करनी पड़ेगी ना। उसके बाद यहाँ पे ये बताया जा रहा है कोरोना वायरस के म्यूटेशन के बारे में। तो मैं आपको बस खाली इतना बताना चाहूँगा, यहाँ पे कोरोना वायरस के अंदर क्या म्यूटेशन हुआ था ये आप लोग देख पाओगे। कोरोना वायरस की पिक्चर है, इसके अंदर यही सारी चीज़ें बताई गई हैं कि जो म्यूटेशन था, म्यूटेशन मतलब एक चेंज, एक बदलाव आ जाना, ठीक है। और यहाँ पे एक, एक बदलाव होता है यूजलेस तरीके का। ये म्यूटेशन इंसानों के अंदर भी होता है और वायरसेस के अंदर भी होता है, लेकिन वायरस के अंदर ये म्यूटेशन काफ़ी खतरनाक बन चुका है कोविड नाइन्टीन के अंदर, ठीक है, कोरोना के अंदर। और यहाँ पे आपको याद रखना है क्योंकि यूके के अंदर, यूनाइटेड किंगडम के अंदर आप देख पाओगे इस कोरोना वायरस के अंदर चेंज आया और ये खतरनाक बन गया। साउथ अफ्रीका के अंदर चेंज आया, खतरनाक बन गया अचानक से, ठीक है। तो बदलाव कहाँ पे आया इसके अंदर, जो रेड वाले आप देख रहे हो, रेड वाला, इसे हम लोग बोलते हैं स्पाइक प्रोटीन। तो इस स्पाइक्स के अंदर जो है ये बदलाव आया है और इसी बदलाव ने जो है इस कोरोना वायरस को 70% तक और ज़्यादा खतरनाक और ज़्यादा इन्फेक्शियस बना दिया है। ओके, नाउ चलो बढ़ते हैं आगे अपने लास्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पे आते हैं पेज नंबर 13 के ऊपर। ये आपको लास्ट आर्टिकल दिखेगा और आज का अपने थंबनेल भी इसी को देखा होगा, इसी पच्चे, इसी पिक्चर का इस्तेमाल भी किया गया है। नाउ यहाँ पे म्यांमार के अंदर क्या सिचुएशन है मैं अभी आपको समझाता हूँ, ठीक है। देखो म्यांमार के अंदर अभी के लिए आज के टाइम पर मिलिट्री रूल आ चुका है, ठीक है। जो मिलिट्री है उसने तख्ता पलट कर कर अपने कब्जे में कर लिया है म्यांमार को। लेकिन अगर हम बात करें इससे पहले एक पार्टी हुआ करती थी एनएलडी करके, ठीक है, और इसकी फुल फॉर्म है नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी, और इसकी लीडर हुआ करती थी ये जिनकी आप पिक्चर देख रहे हो, इनका नाम है ऑंग सैन सू की। तो अभी यहाँ पे रिसेंटली भी ये नवंबर के अंदर इलेक्शन हुए थे, ये इलेक्ट हो गई थी और म्यांमार को कंट्रोल कर रही है अच्छी, अच्छी तरीके से यहाँ पे सारी चीज़ें चल रही थी। लेकिन बीच में यहाँ पे मिलिट्री को होश आता है, मिलिट्री वहाँ की क्या बोलती है कि हाँ भाई यहाँ पे जो इलेक्शन हुए हैं ये गलत तरीके से हुए हैं, मतलब कि इलेक्शन के अंदर झोल झाल हुआ है और उसकी वजह से ये यहाँ पे लीडर बन चुकी है। अब इन चीज़ों को देखते कहते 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 मिलिट्री ने डायरेक्टली कूप कर दिया, मिलिट्री ने तख्ता पलट मार दिया, मिलिट्री ने बोला कोई कंट्रोल नहीं करेगा म्यांमार को, इसको हम लोग कंट्रोल करेंगे। नाउ इसके बाद यहाँ पर ये सिचुएशन क्रिएट हुई। लेकिन अगर हम बात करें कि ये क्या नई कहानी है, बिल्कुल नहीं। पहले काफ़ी बार ऐसा हो चुका है, 1992 से लेकर काफ़ी लंबे समय तक, लगभग 50 साल तक मिलिट्री ने रूल किया था। फिर उसके बाद यहाँ पे काफ़ी टाइम पहले, अभी कुछ, कुछ टाइम पहले ही यहाँ पर ये लीडर्स वगैरह इलेक्शन अच्छी तरीके से हो रहे थे वहाँ पे, लेकिन उससे पहले कम से कम मिलिट्री रूल ही जो है आप कह सकते हो वहाँ पे चलता था, ठीक है, मिलिट्री राज करता था। लेकिन यहाँ पे अभी के लिए मिलिट्री को राज यहाँ पर नहीं करना चाहिए था क्योंकि बहुत सारी कंट्रीज़ के द्वारा बोला जाता है, ठीक है।
बहुत सारी कंट्री ने अपना आप कह सकते हो कंसर्न दिखाया था म्यांमार को लेकर कि हाँ भाई ऐसी सिचुएशन वहाँ पे क्रिएट कैसे हो रही है। तो आज के टाइम पर म्यांमार का यही सिचुएशन है कि भाई वहाँ पर मिलिट्री रूल आ चुका है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि उन्हें लगा कि जो इलेक्शन है वो गलत तरीके से हुए हैं। और यहाँ पे कौन से कौन सी पार्टी जीती हुई थी भाई मैंने आपको बता दिया, कौन यहाँ पे पार्टी का लीडर था ये भी मैंने बता दिया। और इनको काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो रही है आज के टाइम पर, क्योंकि जो मिलिट्री है उन्होंने इन, इनको काफ़ी ज़्यादा रिमांड पर ले रखा है। और जो म्यांमार के लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट पर निकले पड़े हैं। आप लोग देख रहे होंगे पिक्चर में बहुत ज़्यादा प्रोटेस्टिंग चल रही है म्यांमार के लोगों के द्वारा कि भाई ऐसा नहीं होना चाहिए, मिलिट्री रूल नहीं होना चाहिए, ठीक है। और मिलिट्री यहाँ पर लोगों को रोकने की कोशिश कर रही है, इस प्रोटेस्ट को रोकने की कोशिश कर रही है आज के टाइम पर, ठीक है। अब यहाँ पर इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है? भाई सॉल्यूशन ये होता है कि आपको बहुत सारी इंटरनेशनल कंट्रीज़ को इकट्ठा करना पड़ेगा और बहुत सारी जो कंट्रीज़ हैं आपस में मिलकर इसका सॉल्यूशन निकाल सकती हैं। काफ़ी सारी कंट्रीज़ मिलकर ही जो है इनका सॉल्यूशन निकालेंगी, इनसे बातचीत करके यहाँ पर काम कर सकती हैं। अदरवाइज़ जो है ऐसी सिचुएशन यहाँ पर चलती रहेगी और यहाँ पर ये मिलिट्री रूल वैसे भी यहाँ पर देखने को मिल ही चुका है और आने पहले काफ़ी टाइम से फॉलो यहाँ पर होता आया है मिलिट्री रूल, आने वाले टाइम पर भी हम लोगों को देखने को मिलने वाला है, ठीक है। जब तक सारी कंट्रीज मिलकर इसका सोल्यूशन नहीं निकालेंगे तब तक कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस चीज़ के बारे में बताया गया है और ये मैंने चलो आपको बता दिया, आपको मालूम होना चाहिए इस इशू के बारे में क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ये न्यूज़ के अंदर है। तो गाइस इसी के साथ होता है आज का हमारा न्यूज़पेपर एनालिसिस पूरी तरह से समाप्त। I hope आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। ना अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आप कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना कर पाओ। और गाइस टेलीग्राम का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां से आप लोग डेली बेसिस पे इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। नाउ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए bye bye, have a nice day.